Hello guys, welcome back to my YouTube channel. अभी अभी एक शॉकिंग न्यूज़ आया है जो हमारे CM doctor Himanta Biswasarma ji के ट्विटर हैंडल से मिला कि GMC और AMC का जो रिकॉग्निशन कैंसिल हुआ था वो फिर से रिकॉग्निशन मिल गया है। अच्छे से समझाता हूँ कि क्या हुआ था। फिजिकल सर्वे कंडक्ट किया गया था GMC और AMC में। जो फिजिकल वेरिफिकेशन हुआ था AMC में, तो उसमें पाया गया था कि जो ईएनटी डिपार्टमेंट है उसमें एक फैकल्टी कम है, मतलब एक फैकल्टी का वैकेंट सीट है। और जो सीसी कैमरास है लिंक्ड विथ एचएमआईएस वो नॉन फंक्शनिंग था। तो इन्हीं रीजंस के वजह से AMC का रिकॉग्निशन कैंसिल हुआ था। और GMC का बात करें तो GMC में वही सेम CCTV वाला प्रॉब्लम, प्लस वहाँ पे जो फैकल्टीज है उनका अटेंडेंस कम था, इसलिए उनका भी रिकॉग्निशन कैंसिल हुआ था। उसके बाद दोनों कॉलेज के प्रिंसिपल ने 1st appeal committee के साथ मीटिंग किया और उस मीटिंग के बाद द 1st appeal committee ने ये फैसला दिया कि GMC और AMC का रिकॉग्निशन तो कंटिन्यू होगा। जो CCTV वाला मैटर है ये बेसिकली इस चीज़ को मेज़र करते हैं कि पेशेंट का फुटफॉल कितना है। NMC का CCTV कॉलेज के कोने-कोने में होना चाहिए। तो इन्हीं रिक्वायरमेंट्स को कंप्लीट करने के बाद principal of both the colleges attended a meeting with the 1st appeal committee और उसके बाद द 1st appeal committee ने इन दोनों कॉलेज का रिकॉग्निशन वापस कर दिया और फाइव इयर्स के लिए कंटिन्यू जो यूजी क्लासेस है वो कंटिन्यू करने के लिए बोला है। लेकिन एक चीज़ शॉकिंग लगा, उस ऑर्डर में, मतलब उस ऑर्डर में ये लिखा हुआ था कि जो GMC का है उसका 156 MBBS seats और AMC का 170 MBBS seats continue करने दिया है। इसका मतलब क्या हो गया कि GMC का 44 सीट्स और यहाँ पे AMC का 30 सीट्स, टोटल ये 74 सीट्स कहाँ गया? तो क्या इसका मतलब क्या ये 74 सीट्स और डिक्रीज होने वाला है? इसका मतलब यही हुआ कि जो हमने सीट मैट्रिक्स दिया था, जो हमने सीट कैलकुलेशंस किया था, वो टोटली गड़बड़ हो गया। मतलब अगर 74 सीट्स डिक्रीज हो रहे हैं तो सोच के देखो कि कौन से कैटेगरी से कितना सीट्स आएगा। भाई अगर ये 74 सीट्स आएगा तो इसका मतलब तो कट ऑफ और भी हाई जाएगा। इस साल ये सब क्या हो रहा है कुछ पता नहीं चल रहा है। अगर तुम लोगों में से किसी को पता है कि ये जो वन फिफ्टी सिक्स सीट्स और वन सेवेंटी सीट्स वापस कर दिया है तो बाकी का सीट्स का क्या होगा, किसी को अगर पता है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में एक्सप्लेन कर दो ताकि सबको पता चले। तो यही वाला अपडेट देना था, पता नहीं आगे और क्या-क्या शॉकिंग न्यूज़ सुनने को मिलेगा। चलो आज के लिए इतना ही बस।